नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन किस तरीके से बढ़ाया जाता है उसके बारे में। अगर आप लोगों के मुर्गियों ने अंडे देना कम कर दिया है, मुर्गियां अगर समय पर अंडे नहीं दे रही है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही मैं आप लोग सभी को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए साथियों, मुर्गियां अगर समय पर अंडे नहीं दे रही है या अगर मुर्गियों ने अंडे देना कम कर दिया है तो उसका बहुत सारा कारण होता है। पहला कारण तो ये है कि अगर आप लोग मांस उत्पादन के लिए पाले गए मुर्गियों को जो फीड खिलाया जाता है, जैसे कि स्टार्टर, फिनिशर, ये फीड अगर आप लोग अंडे उत्पादन के लिए पाले गए मुर्गियों को खिलाते हैं तो देखिए साथियों, मांस उत्पादन के लिए पाले गए मुर्गियों को जो फीड खिलाया जाता है वो फीड अगर आप लोग अंडे उत्पादन के लिए पाले गए मुर्गियों को खिलाते हैं तो मुर्गियों का चर्बी ज़्यादा हो जाता है, मुर्गियों का वजन ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके कारण मुर्गियाँ समय पर अंडे नहीं देती है या मुर्गियाँ अंडे देना कम कर देती है। इसलिए अंडे देने वाली मुर्गियों को हमेशा लेयर फीड ही खिलाना चाहिए। और अंडे देने वाली मुर्गियों को कौन से समय में क्या फीड खिलाया जाता है उसके बारे में अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो उसके बारे में भी मैंने वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा हुआ है। ये वीडियो ख़त्म होने के बाद वो लिंक क्लिक करके वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं। साथियों, मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए मुर्गियों को लेयर फीड तो खिलाना ज़रूरी है ही और उसके साथ साथ मुर्गियों को कुछ चीज़ें भी देना होता है जिससे मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन भी बढ़ता है और उसके साथ साथ मुर्गियां समय पर अंडे भी देती है। साथियों, मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए मुर्गियों को कैल्शियम भरपूर मात्रा में देना बहुत ही ज़रूरी होता है। देखिए साथियों, अंडे देने वाली मुर्गियों को भरपूर मात्रा में कैल्शियम का आवश्यक होता है। अगर आप लोग उन्हें भरपूर मात्रा में कैल्शियम देते हैं तब मुर्गियां समय पर अंडे भी देती है और उसके साथ साथ मुर्गियों के अंडों का क्वालिटी भी अच्छा होता है और मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन भी अच्छा होता है। अंडे देने वाली मुर्गियों के कैल्शियम की पूर्ति के लिए आप लोग दो काम कर सकते हैं। पहला तो ये है कि किसी वेटनरी शॉप से आप लोग ऑस्ट्रोवेट कैल्शियम या कैल्सीकेयर कैल्शियम खरीद के ला सकते हैं और उसे पानी में मिक्स करके मुर्गियों को दे सकते हैं। देखिए साथियों, अगर आप लोग ऑस्ट्रोवेट कैल्शियम या कैल्सीकेयर कैल्शियम मुर्गियों को देना चाहते हैं तो इसे हफ्ते में तीन दिन, दिन में एक बार शाम के समय में पानी में मिक्स करके मुर्गियों को देना है। आप लोगों को सिर्फ एक ही इस्तेमाल करना है। अगर आप लोग ऑस्ट्रोवेट कैल्शियम का इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों को कैल्सीकेयर कैल्शियम का इस्तेमाल नहीं करना है और अगर आप लोग कैल्सीकेयर कैल्शियम का इस्तेमाल करते हैं तो ऑस्ट्रोवेट कैल्शियम का इस्तेमाल नहीं करना है। इसे अगर आप लोग हर हफ्ते, मतलब हफ्ते में तीन दिन, दिन में एक बार पानी में मिक्स करके मुर्गियों को देते हैं तो तब भी मुर्गियों के कैल्शियम की पूर्ति हो जाता है। साथियों, अगर आप लोग ये दवा अंडे देने वाली मुर्गियों को नहीं देना चाहते हैं तो आप लोग देसी नुस्खे को अपनाकर भी मुर्गियों के कैल्शियम की पूर्ति कर सकते हैं। उसके लिए आप लोगों को करना क्या है, सहजन के पत्ते मुर्गियों को देना है। देखिए साथियों, सहजन के पत्तों में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है और इसके अलावा सहजन के पत्तों में और भी बहुत सारे विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं।
सहजन के पत्ते अगर आप लोग मुर्गियों को हफ्ते में तीन या चार दिन देते हैं तो इसे भी मुर्गियों के कैल्शियम की पूर्ति हो जाता है। सहजन के पत्ते आप लोग तीन तरीके से मुर्गियों को दे सकते हैं। पहला तो ये है कि सहजन के पत्तों को कूट कर उसका रस निकाल कर पानी में मिक्स करके भी आप लोग मुर्गियों को दे सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि सहजन के पत्तों को अच्छे से सुखाना है और सुखाने के बाद सहजन के पत्तों को अच्छे से कूटना है और उसका पाउडर बनाना है और सहजन के पत्तों का जो भी पाउडर होगा उसे आप लोगों को एक डिब्बे में बंद करके रखना है और उसे पानी में मिक्स करके मुर्गियों को देना है। मतलब जब भी ज़रूरत पड़ता है उस डिब्बे से वो पाउडर निकाल के पानी में मिक्स करके मुर्गियों को देना है। और तीसरा तरीका ये है कि सहजन के पत्ते आप लोग इस तरीके से भी मुर्गियों को खाने के लिए दे सकते हैं। अगर आप लोग इस तरीके से सहजन के पत्ते मुर्गियों को खाने के लिए देते हैं तो यहाँ से मुर्गियों के फीड का खर्च भी कम होगा और उसके साथ साथ मुर्गियों को जो भी पोषक तत्व चाहिए जैसे कि विटामिन, मिनरल और कैल्शियम, ये सभी पोषक तत्व भी मुर्गियों को मिल जाएगा। अंडे देने वाली मुर्गियों के कैल्शियम की पूर्ति के लिए उन्हें सहजन के पत्तों के अलावा अंडों के छिलके भी आप लोग दे सकते हैं। हाँ साथियों, अंडों के छिलकों में भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है जो मुर्गियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों के नज़दीक में जो भी होटल, ढाबा या फास्ट फूड का दुकान है वहाँ आप लोगों को जाना है और वहाँ से अंडों के छिलके कलेक्ट करना है। और जब आप लोग अंडों के छिलके कलेक्ट करके लाएंगे तो उन अंडों के छिलकों को अच्छे से धोना है, पानी में अच्छे से धोना है और उसके बाद उन अंडों के छिलकों को सुखाना है। धूप में जब अंडों के छिलके अच्छे से सूख जाएंगे तब उसके बाद उन्हें अच्छे से कूटना है और अंडों के छिलकों को अच्छे से कूट कर उसका पाउडर बनाना है और उसे फीड में मिक्स करके मुर्गियों को खाने के लिए देना है। मुर्गियों को आप लोग जो भी फीड खाने के लिए देते हैं उस फीड में मिक्स करके मुर्गियों को देना है। देखिए साथियों, पाँच के जी फीड के हिसाब से आप लोगों को लगभग डेढ़ के जी अंडों के छिलकों का पाउडर लेना है और उसे फीड में अच्छे से मिक्स करना है और उसे मुर्गियों को खाने के लिए देना है। और इस तरीके से भी आप लोग अंडे देने वाली मुर्गियों के कैल्शियम की पूर्ति कर सकते हैं और मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं। साथियों, मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए इन सभी चीज़ों के अलावा आप लोगों को और भी दो चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी होता है। पहला तो ये है कि अंडे देने वाली मुर्गियों को एक दिन में लगभग सोलह घंटे रोशनी का आवश्यक होता है। अगर आप लोग अंडे देने वाली मुर्गियों को एक दिन में सोलह घंटे रोशनी देते हैं तभी मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है और मुर्गियों के अंडों का क्वालिटी भी अच्छा होता है। और दो नंबर बात आप लोगों को ध्यान ये देना है कि अंडे देने वाली मुर्गियों को जितना हो सके हरा चारा खाने के लिए देना है। हरे चारे में आप लोग मुर्गियों को नेपियर, बरसीम, केले के पत्ते, सहजन के पत्ते, मूली के पत्ते, गोभी के पत्ते ये खाने के लिए दे सकते हैं। आप लोगों को करना क्या है, इन सभी चीज़ों को छोटे टुकड़ों में काटना है और मुर्गियों को खाने के लिए देना है। नहीं तो आप लोग फीड में मिक्स करके भी मुर्गियों को खाने के लिए दे सकते हैं। और इसके अलावा टमाटर भी आप लोग मुर्गियों को खाने के लिए दे सकते हैं, पालक भी खाने के लिए दे सकते हैं। देखिए साथियों, अगर आप लोग मुर्गियों को हरा चारा खाने के लिए देते हैं तो मुर्गियों के फीड का खर्च भी कम होता है और उसके साथ साथ मुर्गियों को बहुत सारा पोषक तत्व मिलता है, जिसकी वजह से मुर्गियों के अंडों का प्रोडक्शन भी अच्छा होता है और मुर्गियों के अंडों का क्वालिटी भी अच्छा होता है।
तो साथियों, यही थी कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।